असलाम लेकुम स्टूडेंट्स सोशल इंपेक्ट जो है उसको मज़र करने के हवाले से शायद मेयरमेंट पर से प्रॉब्लम नहीं है वो भी है लेकिन उसको क्वांटिफाइ करना उसको इंटरम्स अफ नंबर्स लाना जो है वो एक बड़ा प्रॉब्लम है और चुँके सोशल वैलियूज को क्वांटिफाइ करना जो है वो मुश्किल है इसलिए हम सादा जबान में कह देते हैं कि मयरमेंट जो है वो मुश्किल है सो मयरमेंट तो केस स्टडी से भी हो सकती है एक स्टोरी से भी हो सकती है किसी का केस अगर सिकसेस स्टोरी है वो बियान करके लेकिन उसको क्वांटिफाइ करना नंबर की टरम्स में लाना जो है शायद बड़ी मुश्किल वो है लेकिन क्या किया जाए हम सब नंबर्स को अनकॉंशिसली हम उनमें ट्रेस्ट करते हैं हम सारी जिन्दगी नंबर की टरम्स में गुजारते हैं नंबर अफ येर्स, सैलरीज, इन डॉलर्स, इन रूपेज, मकान का साइज, नंबर अफ येर्स स्पेंट इन दे स्कूल ये सारी चीज़ें जो है अगर आप हम रियलाइज पे नहीं करते हैं कि हम इन सब को क्वांटिफाई करते हैं हम स्कूल का एक्सपीरियंस जो है कितना अच्छा रहा, कितना खुबसूरा जमाना था, हमने क्या लर्न किया ये सारी चीज़ें सेकेंडरी हैं, दस साल गुजारे या ग्यारा साल, आपने 16 साल की एजुकेशन ली, 18 साल की एजुकेशन, ज्यादा इंपोर्टन जो है, वो नंबर अफ येर्स हैं तो इसी तरह सोशल इंपेक्ट जो है, जो वेल्यू है, सोशल एंटरप्राइस की, उसको क्वांटिफाइ करना जो है, वो ट्रिकी है दरसल ट्रिक यही है, कि उसको नंबर्स की टाम्स में, जिस पर लोग भरोसा करते हैं, बैनेफेशरी, इन्वेस्टर्स, गर्म्मेंट्स, और्गनाइजेशन, खुद बाज़ुकात, एंटरप्रेनियूर जो है, वो तो उसको किस तरह से किया जाए यह जो कौन्टिफाइंग का अमल है, यह पिछले स्टेप से हम कौन्टिन्यू करेंगे, जब स्टेक होल्डर्स के साथ कंसल्टेशन की जाती है, उस कंसल्टेशन में सोशल एंटरप्रेनियूर मुक्तलिफ उन से सवाल पूछता है, और उन सवालों के जो जवाब हैं, बै उनके नजदीक उनकी क्या एहमियत है, इन्हें हम इंडिकेटर्स कहते हैं, सोशल एंटरप्रेनियूर जो है, अमूमन उस कानवर्सेशन को रिकॉर्ड करता है, और उसमें जो इंडिकेटर्स बार बार आते हैं, मुख्लिफ स्टेक होल्डर्स एक ही चीज़ को मेंशन करते हैं, कि हमारे नजदीक वैल्यू यह है, हमारे नजदीक आउटकम यह है, हमारे ख्याल में हम इस बात को अहम समझते हैं, तो इन इंडिकेटर्स को वो चुनता है, उनको प्रियोरिटाइज करता है, सबसे ज़्यादा दफ़ा क्या मेंशन किया गया, उसके बाद क्या, उसक का ज़रूरी नहीं है कि जो टाप 3 और 4 जो इंडिकेटर्स हैं वो सारे quantities को ही measure करते हों. मसलन size of impact, distances, volumes ये चीजें ज़रूरी नहीं है कि उन इंडिकेटर्स में हो. उसमें stories भी हो सकती है. तो इंडिकेटर्स जो हैं वो एक ऐसा mix होना चाहिए जिसमें वो story भी आ जाए stakeholder की उसकी जो sense है जो value वो social उस enterprise को करता है वो भी convey हो जाए लेकिन साथ साथ कोई numbers quantities जो हैं वो भी social entrepreneur के पास आ जाएं जिससे वो अपना impact जो है वो accepted terms में बियान कर सके और फिर इन इंडिकेटर्स को वो over time track करता है ओके अगर ज्यादा तर लोग जो हैं उनके नजदीक outcome ये है या output ये है या success ये है तो साल बाद हम कहां खड़े हैं दो साल बाद कहां खड़े हैं तीन साल बाद कहां खड़े हैं और project की completion या जो initiative है उसके completion के time पे कितना उसमें से हमने achieve कर लिया कितने जो है वो हमने goods या services डिलिवर कर दी कितने लोगों को फाइदा हुआ वगेरा वगेरा उसमें ज्यादा तर जो है वो इस किसम की चीज़ें आती है inputs जिसमें all kinds of resources जो है वो आ जाते हैं human resource कितना use हुआ बजट कितना था किस किसम का budget था कितने investors थे किन लोगों के साथ activity की गई तो ये आपके inputs हैं जो उस काम के अंदर resources इस्तमाल हुए हैं इनको आसानी से quantify किया जा सकता है फिर activities आ जाती हैं दूसरे नमबर पे inputs के बाद कि उन inputs को किन activities में इस्तमाल किया गया training हो सकती है capacity building हो सकती है actual production of goods हो सकती है कोई services की delivery जिसमें skill based किसी खास किसम की चाहिए expertise चाहिए उनकी hiring हो सकती है तो यह मुख्लिफ activities है again इनको quantify किया जा सकता है कि कितनी जो है वो product बनाएगी कितनी goods produce की गई कितनी services deliver की गई कितने लोगों की coverage हुई कितने area की coverage हुई यह चीजें जो हैं इन्हें quantify किया जा सकता है फिर तीसरे number पर output आ जाती है input activity जिसके जरीए से वो output में अब convert हो जाती है means के लोगों को जो फाइदा हुआ market किया जब आपने goods को तो number of units sold अगर services दी हैं तो कितनी services कितने लोगों को क्या उनका जो है standard था वगेरा इस किसम की चीजें जो हैं वो outputs में आ जाती है इनको भी quantify किया जा सकता है in terms of numbers उसके बाद outcomes आ जाती है यहां पर आके थोड़ा सा quantify जो है वो tricky हो जाती है क्योंके social value जो है उसका impact या longer term जो outcomes हैं वो अमूमन quantify करना मुश्किल हो जाता है मसलां better life, happier communities, more cohesive, ज्यादा अपस में जुड़ा हुआ communities का तालोक, volunteering की sense, political awareness यह वो चीज़े हैं जो outcome होती हैं अमूमन उन inputs, activities और outputs की जो longer term में communities या individuals enjoy करते हैं social enterprise के fruit के तोर पे लेकिन इनको measure करना जो है खास दोर पर number की terms में मुश्किल है जैसे हमने पहले भी बात की थी पिछले module में कि better life किसी एक शक्स के लिए और हो सकती है और किसी दूसरे शक्स के लिए depending on level of their deprivation ये exclusion मुख्तलिफ हो सकती है लेकिन यहां पे आकर जो social program evaluation है वो अभी work in progress है कि ये indicators जो है outcomes को longer term में जो outcomes हैं उनको measure करने के लिए अभी काम हो रहा है Thank you